सारे लोग ऐसे कह रहे थे फेक हो सकता है, ऐसे हो सकता है, वैसे हो सकता है, क्योंकि ये भर्ती बोर्ड के नोटिस भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर नहीं आते, ये डीएम और डीएम से किस पर जाते हैं, डीएम से जाते हैं ये जो जिला विद्यालय निरीक्षक होते हैं उसके पास तक। तो ये पूरा का पूरा एक डॉक्यूमेंट नहीं है जो लोग फेक सोच रहे हैं, मेरे पास इसके पूरे चार से पांच डॉक्यूमेंट है। एक मार्च को पहले भर्ती बोर्ड ने जिलाधिकारी को भेजा, कब भेजा? पहला एक मार्च दो हज़ार चौबीस को, एक मार्च को भेजा। एक मार्च को भेजने के बाद में मतलब आप इसे एक तीन कहोगे, एक मार्च को आप क्या कह सकते हो कि एक तीन दो हजार चौबीस को यह भर्ती बोर्ड ने जिलाधिकारी को नोटिस भेजा। फिर जिलाधिकारी जिनको डीएम कहते हैं आप लोग, ठीक है भैया, फिर जिलाधिकारी ने क्या कहा, इन्होंने जो जिला विद्यालय निरीक्षक थे उनको भेजा कि भाई इस आधार पर हम लोग ये कुछ परीक्षा केंद्र चाह रहे हैं, आप बताइए आप इसमें नहीं है। तो कुछ ऐसे परीक्षा केंद्र थे जिनकी सहमति आनी थी, वो सहमति नहीं आई थी। तो अब जो जिला विद्यालय निरीक्षक है प्रयागराज के जिला विद्यालय निरीक्षक, उन्होंने प्रत्येक उनके जिले में जितने भी प्रधानाचार्य हैं उन सभी को, चाहे वो राजकीय कॉलेज है गवर्नमेंट या अशासकीय सहायता प्राप्त है, वित्त विहीन है, उच्चतर माध्यमिक विद्यालय, इंटर कॉलेज है, आईसीएसई बोर्ड के कॉलेज है या सीबीएसई से एफिलिएटेड कॉलेज है, इन सभी विद्यालयों को जिला विद्यालय निरीक्षक की तरफ से यह एक नोटिस दिया गया। यहां पर यह पूरा इसका पत्रांक वगैरह पड़ा हुआ है और क्या कहा गया, विषय पढ़ना इसका आपको काफी सहायता मिलेगी। उम्मीद करते हुए दिखाई दे रहा होगा, ऐसा नहीं कि दिखाई नहीं दे रहा होगा, ठीक है भैया। चलिए, क्या रखा, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा आयोजित कराई जाने वाली विभिन्न भर्तियों के ऑफलाइन परीक्षा हेतु परीक्षा केंद्रों की सूची उपलब्ध कराए जाने के संबंध में उपयुक्त विषय कृपया कार्यालय जिलाधिकारी प्रयागराज के पत्र संख्या दिनांक 30 मार्च का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें। छाया प्रति इसकी फोटोकॉपी भी लगाई, जिसके द्वारा UP पुलिस भर्ती बोर्ड द्वारा आयोजित कराई जाने वाली विभिन्न भर्तियों के ऑफलाइन परीक्षा हेतु परीक्षा केंद्रों की सूची उपलब्ध कराए जाने के निर्देश दिए गए। उक्त के क्रम में आपको निर्देशित किया जाता है कि प्रश्नगत परीक्षा हेतु संलग्न सहमति पर अपनी सहमति दिनांक एक अप्रैल मतलब परसों तक अपराह्न दो बजे तक अनिवार्य रूप से दो कॉपी में अधो हस्ताक्षरी कार्यालय में उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें, जिससे सहमति पत्र संकलित कर समय संबंधित कार्यालय को उपलब्ध कराया जा सके। तो जैसे मैं बता रहा था कि भर्ती बोर्ड ने डीएम को भेजा, डीएम ने जिला विद्यालय निरीक्षक को, ये डीएम को इन्होंने किसको भेज दिया, स्कूल कॉलेज को। अब ये अपना सहमति भेजेंगे कि हाँ भाई हम लोग सहमत हैं आपको अपना परीक्षा केंद्र बनाने के लिए कि आप हमारे विद्यालय को परीक्षा केंद्र बना सकते हैं। उसमें इन्होंने पूरा का पूरा कई सारे डॉक्यूमेंट मांगे जिसके आधार पर, और इसमें सारे ऐसा ये फेक होता, इतने सारे डॉक्यूमेंट फेक नहीं होते हैं, ये सारे के सारे बिल्कुल सही है, ये फेक नहीं है। मैं आपको फिर से बता दे रहा हूं क्योंकि मेरे पास एक नहीं, मेरे पास वो पत्र भी है जो कार्यालय जिलाधिकारी प्रयागराज की ओर से भेजा गया, वो पत्र भी है जो भर्ती बोर्ड की ओर से एक मार्च को जिलाधिकारी को भेजा गया था, और वो अधिकार, वो मतलब आधार भी है, जिस आधार पर कि प्रतिपाली कुल अभ्यर्थियों की क्षमता कितनी है, ये सब कुछ। तो मतलब पूरा का पूरा आधार बताया गया किस आधार पर सहमति देनी है, इसलिए फेक नहीं है, ज्यादा अपने आप लोग ध्यान उस चीज पर मत दीजिएगा, इस पर ध्यान देने की कोशिश करना। अब ये एक चार मतलब इन्होंने ज्यादा समय नहीं दिया है, भर्ती बोर्ड ने एक मार्च को ये लेटर भेज दिया था, अब एक चार तक ये जिला विद्यालय निरीक्षक को आएगा और जिला विद्यालय निरीक्षक इसको डीएम को भेजेंगे। तो आप ऐसा समझिए कि अप्रैल मई तो चुनाव की वजह से ये पूरी की पूरी तैयारी कर लेंगे, और जून में चार जून को क्या है, आपको चुनाव का रिजल्ट है। जून के एंड में आप अपनी भर्ती परीक्षा बिल्कुल निश्चित मानकर चलिए, ऑफलाइन एग्जाम होगा। आप कहोगे कि यहां तो सर विभिन्न परीक्षाओं की बात आ रही है, एक बार बताओ भर्ती बोर्ड पर कौन सी भर्ती है जो भर्ती बोर्ड कराएगा, कौन सा फॉर्म भरा हुआ है, ईमानदारी से सोचकर बताओ सब लोग कमेंट्स में, कौन सा ऐसा एग्जाम है जो भर्ती बोर्ड कराएगा, कौन सा? भाई देखिए कंप्यूटर ऑपरेटर हो, एएसआई हो, उसका ऑनलाइन होना है, उसके लिए अलग से मांगे गए थे परीक्षा केंद्र, एक ही तो फॉर्म भरा हुआ है भर्ती बोर्ड का जो ऑफलाइन एग्जाम होना है, कौन सा? केवल और केवल उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल और यूपीएसआई। तो आप लोग यूपीएसआई के लिए भी तैयार हो जाओ। इसका जो नोटिफिकेशन है आपको जून के मतलब रिजल्ट के तुरंत बाद यूपीएसआई का नोटिफिकेशन मिलेगा। और एक और बड़ी बात बता रहा हूं, यह भी पेपर ऑफलाइन होना है यूपीएसआई का भी, और अब आपको समय नहीं मिलेगा पेपर में ज्यादा, क्योंकि ये परीक्षा केंद्रों की सूची पहले से तैयार करके चल रहे हैं। असल में सरकार ने कमेटी बनाई थी, उस कमेटी का नाम था पालीवाल समिति। उस कमेटी ने उस कमेटी ने यहां पर देखोगे एक पूरा का पूरा की परीक्षा केंद्रों को कैसे शामिल किया जाए, यह कमेटी बनाई गई थी। उस कमेटी ने कुछ स्टैंडर्ड, कुछ मानक निर्धारित किए थे, उन्हीं के आधार पर अब ये एक बार पूरा का पूरा परीक्षा केंद्रों का बैंक बना लेंगे। परीक्षा केंद्र बैंक का मतलब क्या होता है कि वो परीक्षा केंद्र, उनसे बस डेट पूछी जाएगी, इनके पास रहेगा कि भाई प्रत्येक कॉलेज में कितने बच्चे बैठ सकते हैं, कितनी सीट है, इनके पास पूरी जानकारी रहेगी। फिर क्या होगा, भर्ती आएगी, इनको ज्यादा टाइम नहीं देना पड़ेगा और ये तुरंत के तुरंत भर्ती का पेपर करा देंगे। समझ में आ रही है बात? ये कमेटी ने बहुत अच्छे से सारी चीजें बताई थी कि भाई इस आधार पर कोई भी परीक्षा केंद्र चुनो, तो पहले से उसकी पूरी जानकारी अपने पास रखना चाह रहे हैं भर्ती बोर्ड जो है। इसलिए आप सभी लोग ये समझ लीजिए, आपका पेपर क्या होगा, ऑफलाइन होगा। जून के पंद्रह जून के बाद में कभी भी आपका एग्जाम हो सकता है, हो सकता है पंद्रह जून को हो जाए। ये बात आपकी समझ में आ गई, सारे के सारे आपने देख लिए। अब आप सभी लोग जिसको फेक लग रहा है उसको मुझे कोई मतलब नहीं है।